क्या सल्मान खान ने मान ली है अपने डाद सलीम खान की अद्वाइस? क्या फिल्म राधे को लेकर मिले क्रिटिसिजम के बाद सल्मान खान अपनी फिल्म चॉइसेस को लेकर सोचने पर हो गई है मजबूर? क्या सलमान खान commercial entertainer films के साथ साथ meaningful scripts की कर रहे हैं तलाश? वेल हाल ही में सलमान खान की फिल्म राधे को मिले backlash के बाद, सलमान खान के डाद सलीन खान ने कहा था कि राधे was not a great film. और अब reports आ रही हैं कि सलमान खान ने real life based film के expert माने जाने वाले डिरेक्टर राजकुमार गुपता के साथ एक real life based film पर काम करने का लिया है decision. कहां जा रहा है कि सलमान खान राजकुमार गुपता के साथ पिछले कुछ महीनों से टच में है और अब फाइनली उन्हें एक फिल्म की स्क्रिप्ट पसंद आई है. और अगर सब कुछ ठीक रहा, तो सलमान खान साजित नाध्याद्वाला प्रदूस्ट फिल्म भाईजान के बाद इस फिल्म पर काम शिरू कर सकते हैं. इस डिवेलप्मिंट से जुड़े एक सोर्स का कहना है, Rajkumar Gupta has been in conversations with Salman and his team for a while now and things seem to have finally fallen in place. Salman has loved the world that Gupta has created and is very eager to explore it soon. The two are in advance talks for this project. In fact, if everything goes as planned, the director will jump into the pre-production stage within the next two months. कहा जा रहा है कि ये फिल्म यूज्वल सल्मान चान एंटर्टेनर्स की तरहा नहीं होगी. बल्कि अक्षिन फिल्म के नारटिव का पात होगा. Sources का कहना है, It's his pet project, essentially a thriller with bits of action in the narrative that stems from the screenplay. The story centred around the protagonist demands the presence of a superstar with a certain amount of aura and there is no one better than Salman to pull off this flamboyant character. It marries content with action, drama and most importantly, thrills. वैसे सल्मान खान राजकुमार गुप्ता की फिल्म से पहले साथ की सूपर हिट फिल्म Master के रीमेक पर काम शुरू कर सकते थे. लेकिन इस फिल्म के हिंदी एडाप्टेशन की स्क्रिप्ट का सल्मान खान अभी भी वेट कर रहे हैं. लेकिन ये जरूर कहा जा रहा है कि सल्मान खान इस फिल्म में इंट्रेस्टेड है. आपको बता दें, राजकुमार गुप्ता ने No One Kill Jessica और Raid जैसी एंटर्टेइनिंग फिल्म्स को डिरेक्ट किया है. ऐसे में सल्मान खान के साथ उनका क्लाबरेशन हो सकता है ट्रूली एंटर्टेइनिंग.